Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में अधिगम के स्थानांतरण के संबंध में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। और अगर आपने बाल विकास के अन्य वीडियो नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, उसको भी डिस्क्रिप्शन में आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से उसे देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। बहुत ही आसान सा टॉपिक है और बहुत ही आसान से प्रश्न आते हैं, फिर भी हम लोग इसको पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न है, एक परिस्थिति में सीखे गए ज्ञान को दूसरी परिस्थिति में प्रयोग करना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अधिगम स्थानांतरण। इसीलिए इसका ऑप्शन बी सही है। मतलब आपने एक परिस्थिति में कोई ज्ञान सीखा और उसे अगर दूसरी परिस्थिति में प्रयोग कर लेते हैं तो वो कहलाता है आपका अधिगम स्थानांतरण। अगला प्रश्न है आपका, यदि पूर्व ज्ञान, अनुभव या प्रशिक्षण नए प्रकार के ज्ञान में सीखने में सहायता करता है तो कौन सा अधिगम स्थानांतरण होगा? मतलब है इस प्रश्न का कि अगर आप पहले से अनुभवी हैं, कोई प्रशिक्षण प्राप्त किए हुए हैं और जिससे आप नई चीज़ सीख लें, जो नई चीज़ सीखने में सहायता करे, तो आपका कौन सा अधिगम होगा? तो वो होगा आपका धनात्मक स्थानांतरण। इसलिए इसका ऑप्शन बी सही है। अगला है, जब सीखा गया कोई कार्य किसी अन्य कार्य को सीखने में कठिनाई उत्पन्न करता है तो क्या कहलाता है, कौन सा स्थानांतरण कहलाएगा? तो ये कहलाएगा आपका ऋणात्मक स्थानांतरण। इसीलिए इसका ऑप्शन सी सही है। मतलब जब सीखा गया कार्य किसी अन्य कार्य को सीखने में सहायता करे तब आपका होगा धनात्मक स्थानांतरण, और अगर कठिनाई उत्पन्न करता है तो होगा आपका ऋणात्मक स्थानांतरण। अगला प्रश्न है, अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। तो ये हैं स्पेयरमैन, इसीलिए इसका ऑप्शन बी सही है। और जितने भी मैं प्रश्न लेता हूँ वो टेट और सीटेट के एग्ज़ाम में आए हुए होते हैं और सभी एग्ज़ामों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसा लगा और शेयर भी करें वीडियो को।
अगला प्रश्न है, जब शरीर के बाएं अंग से सीखे गए कौशल का अंतरण या स्थानांतरण स्वतः दाएं अंग में हो जाता है तो इसे क्या कहते हैं? तो देखिए इसे कहेंगे द्विपार्श्विक स्थानांतरण या द्विपार्श्विक अंतरण, इसीलिए इसका ऑप्शन सी सही है। मतलब बाएं भाग या बाएं अंग से सीखा गया कौशल स्वतः अपने आप अगर दाएं भाग में चला जाता है तो ये कहलाता है द्विपार्श्विक स्थानांतरण, इसीलिए इसका ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, जब एक परिस्थिति में सीखा गया दूसरी परिस्थिति में ना तो सहायता करे और ना ही कठिन कठिनाई उत्पन्न करे तो इसे कौन सा अधिगम स्थानांतरण कहते हैं? मतलब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान दूसरी परिस्थिति में ना तो सहायता करे और ना ही कठिनाई उत्पन्न करे तो इसे कौन सा अधिगम स्थानांतरण कहेंगे? तो इसे कहेंगे शून्य स्थानांतरण। मतलब कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है अगर आपने एक परिस्थिति में ज्ञान सीखा है और उसे ना तो उससे ना तो दूसरी परिस्थिति में कोई सहायता मिल रही है और ना ही कोई कठिनाई उत्पन्न हो रही है, तो ये होगा आपका शून्य स्थानांतरण, इसीलिए इसका ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, अधिगम स्थानांतरण का प्रकार नहीं है। तो अधिगम स्थानांतरण का प्रकार नहीं है वो आपका है समतल स्थानांतरण या समतल अंतरण। बाकी जो आपके हैं वो स्थानांतरण है, इसलिए इसका ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, अधिगम स्थानांतरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन हैं? तो देखिए अनुकूल मनोप्रवृत्ति, सीखने की उत्तम विधि, अंतर्दृष्टिता, समय, या ये सभी या इनमें से कोई नहीं। देखिए अधिगम स्थानांतरण के लिए ये सभी परिस्थितियां उत्तरदायी होती हैं, इसीलिए इसका ऑप्शन डी सही है। अगर अनुकूल मनोप्रवृत्ति होगी मनोवृत्ति होगी तभी जो है आप अपना अधिगम स्थानांतरण कर सकते हैं। विधियां अगर आपकी उत्तम होगी तभी कर सकते हैं। अंतर्दृष्टिता समय, सूझबूझ का समय, अगर सही समय पर आपकी सूझ काम कर जाएगी तो आप जो है अगर पहली परिस्थिति में ज्ञान जो सीखे हैं वो दूसरी परिस्थिति में प्रयोग कर सकते हैं। इसीलिए जो है अधिगम स्थानांतरण को प्रभावित करने वाले ये सभी कारक होंगे, इसीलिए इसका ऑप्शन डी सही है। अगला प्रश्न है, किसी समय व्यक्ति द्वारा बाएं हाथ से किया गया अभ्यास दाएं हाथ में दुर्घटनाग्रस्त हो जाने पर उपयोगी सिद्ध हो तो वो क्या कहलाएगा? मतलब बाएं हाथ से उसने कोई कार्य सीखा है और किसी कारणवश उसके दाएं हाथ में चोट लग जाती है और वही बाएं हाथ वाला जो है कार्य उपयोगी रह जाए तो वो क्या कहलाएगा? तो वो कहलाता है एक पक्षीय स्थानांतरण, इसीलिए इसका ऑप्शन सी सही होगा।
लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, अपने भाई बंधुओं में शेयर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला प्रश्न है, अधिगम की दार्शनिक आधार पर व्याख्या किस मनोवैज्ञानिक ने की थी? तो ये की थी फ्रॉबेल ने, इसीलिए इसका ऑप्शन बी सही होगा। फ्रॉबेल ने अधिगम की दार्शनिक आधार पर व्याख्या की है। तो thank you friends, मेरा वीडियो पे ख़त्म होता है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and comment. Thank you friends.